इस वीडियो को देखने के बाद आप पक्का इंतजार करेंगे कि कोई भी अनजान गाड़ी आपके घर के आगे आकर खड़ी हो। नया साल है और हमें किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व हंसते हुए करना है। शहरों की सबसे बड़ी समस्या, गाड़ी पार्क कहाँ पर करें? सभी अपने घर के गेटों को तो खाली छोड़ते हैं, लेकिन दूसरे के gate पर गाड़ी जरूर खड़ी करते हैं। मैं भारती जैन आपके लिए लेकर आई हूँ एक फनी सा आइडिया, जिसको आप यूज करके अपने घर के आगे से गाड़ी हटवा भी सकते हैं या फिर उसको नए नए तरीके से क्राफ्ट के माध्यम से डेकोरेट कर सकते हैं। आपको बहुत ही मजा आने वाला है।
ये है हमारे घर की बैक साइड, जहाँ पर लोग अपनी गाड़ी, स्कूटर, बाइक और कूड़ा फेंकने को अपना जन्मसिद्ध अधिकार समझते हैं। अपने घर के सामने साफ रखेंगे, लेकिन हमारे घर के आगे ये सब लगाएंगे जरूर। कुछ समय पहले हम गाड़ी पर don't park in front of gate का स्टिकर लगाकर छोड़ देते थे। लगता था अब गाड़ी नहीं आएगी। दो तीन दिन बाद फिर से gate पर गाड़ी आ जाती है। फिर हमने लिखा कि gate पर जो लिखा हुआ है उसे एक बार ज़रूर देख लें। उसके बाद भी फिर वही घोड़ा वही मैदान। बाइक और गाड़ी पर आप कितना भी लिख कर चिपकाओ, किसी को कुछ फर्क ही नहीं पड़ता और हमें गुस्सा आने लगता है। पर अब नया साल है और हम ये रिजोल्यूशन लेते हैं कि हम अनजान गाड़ियों को देखकर गुस्सा नहीं करेंगे और उन्हें शांतिपूर्वक मैसेज देंगे, क्योंकि ये है आर्ट एंड क्राफ्ट के साथ फन। आपके पास बैलून है तो आप उसको डेकोरेट करके उस पर आईज और नोज बनाकर गाड़ी पर चिपका सकते हैं। बच्चों के साथ साथ आपको भी यह सब करने में बहुत मजा आएगा। बैलून के ऊपर आप रिबन, ऊन और पाइप क्लीनर से बाल भी बना सकते हैं। बैलून के नीचे आप एक प्यारा सा मैसेज भी लिख सकते हैं। लिखा हुआ देखने के बाद भी आपने यहाँ गाड़ी खड़ी की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात और, ये सब आप अपने घर के आगे खड़ी हुई अनजान गाड़ियों के साथ ही करना, किसी और के घर के आगे खड़ी गाड़ियों के साथ नहीं। अगर आप बैलून डेकोरेशन किट लेना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आइए नए साल को खुशियों के साथ मनाते हैं।
आपने भी अपने घर के आगे खड़ी अनजान गाड़ी के साथ क्या क्राफ्ट किया, दिखाइएगा जरूर। तो इसी तरह से हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जुड़े रहिए हमारे साथ। कहाँ पर? Fun With Art पर।